हेलो, इस वीडियो में हम ये चेक करेंगे कि SEBI Legal का सिलेबस क्या है और उसका एग्ज़ाम का पैटर्न क्या हो सकता है, हमें किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए, किस तरीके से हमें लॉ का सिलेबस और प्री का सिलेबस, मेंस का सिलेबस कवर करना चाहिए। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। सो, पहले हम देखते हैं यहाँ पर प्री एग्जामिनेशन के बारे में। एज you all know कि यहाँ पर प्री और मेंस दोनों का कॉन्सेप्ट है और प्री में भी आपको एटलीस्ट 40% मार्क्स चाहिए ही चाहिए प्री क्वालिफाई करने के लिए। तो यहाँ पर हम अगर सिलेबस की बात करें तो दो पेपर होंगे यहाँ पर, पेपर वन यहाँ पर दिया हुआ है और पेपर टू यहाँ पर दिया हुआ है। पेपर वन हमारा कॉमन होगा सभी के लिए, जिसमें कि आप देख सकते हो कि जीए आएगी हमारी, उसके अलावा इंग्लिश आएगी हमारी, उसके अलावा क्वांट आएगी हमारी और रीजनिंग आएगी। तो हमारा पेपर वन में क्या क्या होगा, GA, second quant, third reasoning and fourth हमारी इंग्लिश। ये चार चीजें हमारी पेपर वन में होंगी, ठीक है। और पेपर टू में हमारा क्या होगा, सिर्फ लॉ, है ना। तो पेपर वन में क्या होगा हमारा, किस तरीके से होगा, ये टोटल पेपर वन हमारा होगा हंड्रेड मार्क्स का और पेपर टू हमारा हंड्रेड मार्क्स का होगा। इसमें हमें थर्टी परसेंट मिनिमम लाने हैं, इसमें हमें फोर्टी परसेंट मिनिमम लाने हैं और ओवरऑल मिला के हमें फोर्टी परसेंट दोनों पेपर को मिला के लाने हैं। इस तरीके का हमारा प्री का पैटर्न होगा। और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें तो वो ये है कि पहली चीज वन फोर्थ यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है, लाइक वन मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा तो पॉइंट टू फाइव हमारा नेगेटिव होगा। और यहाँ पर मेन पॉइंट ये लिखा हुआ है कि जो प्री के मार्क्स होंगे वो सिर्फ और सिर्फ हमारे शॉर्ट लिस्टिंग के लिए है, ठीक है। वो मार्क्स हमारे फाइनल सिलेक्शन में यूज नहीं होंगे, वो हमें सिर्फ मेंस में शॉर्ट लिस्ट करने के लिए एग्जाम माना जाएगा, ठीक है। और अगर हम प्री के सिलेबस की बात करें प्रॉपरली, जो लॉ का सिलेबस है हमारा वो इस तरीके का है कि कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ पार्ट्स हैं, पूरा कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है हमें, जैसे कि part one, three, four and four A, five, six, eight, nine, इस तरीके से कुछ लिमिटेड पार्ट्स हैं। कॉन्ट्रैक्ट की बात करें तो पूरा कॉन्ट्रैक्ट एक्ट चैप्टर वन से लेके सिक्स तक है, एस आर ए हमारा पूरा है। अगर क्रिमिनल लॉ की I P C की और सी आर पी सी की बात करें तो उसमें भी सर्टेन चैप्टर्स हैं। इंडियन एविडेंस एक्ट पूरा है, सी पी सी में कुछ पार्ट्स हैं हमारे, admin law, jurisprudence, maxims. Last year याद रखना, लास्ट ईयर अराउंड फोर मैक्सिम्स आई थी प्री में ही, तो मैक्सिम्स पे भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखना। एंड अगर कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट की बात करें तो वो टू थाउजेंड नाइनटीन वाला ही आएगा, आर्बिट्रेशन, टीपीए, उसके अलावा कंपनीज एक्ट के कुछ चैप्टर। यहाँ पर companies act and SEBI act मिला के हमारा थर्टी परसेंट का वेटेज कर रहे हैं और लास्ट ईयर भी मैक्सिमम क्वेश्चंस इन्हीं दो से क्वांटिटी में थे, लाइक इनसे फिफ्टीन टू ट्वेंटी के अराउंड क्वेश्चंस लगभग थे। जो ये परसेंटेज था उस परसेंटेज से भी एक दो मार्क के ज़्यादा क्वेश्चंस थे। तो इस एरिया पे आपको ज़्यादा फोकस रखना है। और यहाँ एक चीज़ पॉइंट नोट करने वाली है कि जो प्री का हमारा सिलेबस है वही सेम मेंस का सिलेबस नहीं है, दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, दोनों में कुछ चैप्टर्स को ऐड किया गया मेंस में। तो अगर हम मेंस की बात करें, यहाँ पर मेंस हमारा किस तरीके का होगा, तो मेंस का आप देख सकते हो पेपर वन हमारा होगा वो डिस्क्रिप्टिव होगा इंग्लिश का, ठीक है। वहाँ पर लेटर सॉरी लेटर नहीं आता, वहाँ पर एसे एंड एक प्रिसीज राइटिंग और एक कंप्रीहेंशन, ठीक है। ये तीन चीज़ें इस तरीके से आती हैं, ड्राफ्टिंग स्किल्स वहाँ पर चेक किए जाते हैं। और जो हमारा डिस्क्रिप्टिव होगा वो हंड्रेड मार्क्स का होगा, बाद में उसको वन थर्ड में कन्वर्ट कर दिया जाएगा ओवरऑल के लिए। और अगर कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पर thirty marks, thirty percent cut off हमें लाना कंपलसरी है, ये एक घंटे का होगा। और अगर हम लॉ की बात करें तो लॉ का जो पेपर होगा हमारा हंड्रेड मार्क्स का होगा एंड फोर्टी मिनट का होगा, और उसमें हमें फोर्टी परसेंट मिनिमम लाना कंपलसरी है। याद रखना लॉ वाला पेपर हमारा फोर्टी मिनट का होगा, ठीक है। और जो हमारा इंग्लिश का पेपर होगा वो हमारा सिक्सटी मिनट का होगा, इसका वेटेज हमारा टू थर्ड होगा। तो ये वन थर्ड मिला के और ये टू थर्ड मिला के हमारा हंड्रेड परसेंट बनेगा। इस तरीके से हमारे मार्क्स को ऐड किया जाएगा। और ओवरऑल कट ऑफ यहाँ पर फिफ्टी परसेंट दी हुई है, यानी कि आपको फिफ्टी परसेंट कट ऑफ लानी ही लानी है। तो यहाँ पर मेन चीज क्या है कि आप मेंस में आपको थोड़ा सा डिस्क्रिप्टिव और मेंस का जो पेपर लॉ वाला है वो हमारा प्री की, देखो प्री का पेपर किस तरीके का आएगा और मेंस का पेपर किस तरीके का आएगा। प्री का पेपर थोड़ा इजी और फैक्चुअल बेस्ड और सेक्शन बेस्ड हो सकता है। मेंस का पेपर हमारा थोड़ा सा डीप जिसे हम बोलते हैं या कॉन्सेप्ट बेस्ड होगा, क्योंकि वहां पर डायरेक्टली फैक्चुअल क्वेश्चंस नहीं होंगे, थोड़ा कॉन्सेप्ट वाइज भी होगा। अगर हम इसके सिलेबस की बात करें, एक चीज और नोट करने वाली है यहाँ पर, मैं आप लोग को बता दूं कि हम लोग एक टेस्ट सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो अगर आप लोग ऐसा कुछ आ, खुद से तैयारी कर सकते हैं, बिल्कुल नो डाउट इसमें खुद से तैयारी कर सकते हैं। और तैयारी करने के लिए जब आप लोग थोड़ा सा टेस्ट करेंगे कि किस तरीके से मेरी तैयारी हो रही है, मेरे कंप्यूटर किस तरीके से कर रहे हैं, तो उसको चेक करने के लिए आप लोग अगर चाहें तो हमारी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। और वो टेस्ट सीरीज हमारी Legal Pal करके टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पर मैं सारी इन्फॉर्मेशन डाल दूंगा। अराउंड हम नाइन्थ या टेंथ जनवरी के आसपास उसको स्टार्ट करने की सोच रहे हैं। तो मेंस के सिलेबस की अगर हम बात करें तो मेंस के सिलेबस में क्या है, सेम हमारा उसी तरीके, जिस तरीके का हमारा प्री का सिलेबस होता है उसी तरीके का मेंस का है, बस यहाँ पे कुछ चीजें और एक्स्ट्रा ऐड कर दी गई हैं, जैसे कि ये वाला पार्ट इलेवन नंबर, यहाँ पर क्या है, law of trust and parties to deed. उसके अलावा दो एक्ट और ऐड किए गए हैं। कौन कौन से एक्ट है हमारा, देखो पहला तो ट्रस्ट एक्ट ऐड किया गया है, सेकंड हमारा एलएलपी एक्ट ऐड किया गया है, थर्ड हमारा आईबीसी एक्ट ऐड किया गया है, एंड कुछ क्वेश्चंस हमारे टैक्स के ऐड किए गए हैं। तो इस तरीके से ये चार एक्ट ऐसे हैं जो हमारे प्री में नहीं है और मेंस में आएंगे, इन एक्ट को ऐड किया गया है। यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखने वाली है, थोड़ा सा वेटेज कंपनी लॉ और सिक्योरिटी लॉ का बढ़ा दिया गया है क्योंकि मैक्सिमम पार्ट इसी से आता है और ऐसा कुछ फिक्स नहीं है कि दस परसेंट लिखा है तो दो ही क्वेश्चंस आएंगे। लास्ट ईयर भी कई सारे बच्चों को इस तरीके की प्रॉब्लम हुई थी। ये जो परसेंटेज दी है वो सिर्फ इंडिकेटिव है, एक दो क्वेश्चंस ऊपर नीचे हो सकता है, एग्जैक्टली यही आएगा ऐसा नहीं होता है। लास्ट ईयर भी थोड़ा सा ऊपर नीचे एक दो क्वेश्चंस हुआ था, ज़्यादा नहीं हुआ था। तो इस तरीके से ये हमारा मेंस का सिलेबस हो गया। अब आप लोग बिल्कुल प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। मैं आपको एक दो वीडियो एक दो दिन में और डाल दूंगा कि किस तरीके से आप खुद से सेल्फ तैयारी कर सकते हो, आप खुद से नो डाउट प्रिपरेशन कर सकते हो, सेल्फ स्टडी के थ्रू इस एग्जाम को क्लियर किया जा सकता है। और अगर आप लोग चाहें बाद में तो हमारी टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि आप एक एनालाइज कर सकते हो कि किस तरीके से आपकी प्रिपरेशन जा रही हो, कहाँ इंप्रूवमेंट करना है, कहाँ उसको एक्सेलरेट करना है। So that was it, thank you for watching this video. अगर आप लोग चाहें तो हमारे ये टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज के रिगार्डिंग जो भी अपडेट होगी मैं इसी में पोस्ट करूंगा। Thank you so much, thank you for watching this video.